भारतीय बॉक्स ऑफिस पर हर फिल्म की कमाई को पीछे छोड़कर एक नया और सबसे ज्यादा कमाई करने का रिकॉर्ड बनाने वाली भारत की फिल्म बाहुबली का जलवा सब जगह के साथ चीन में भी देखने के मिल रहा है। जी हां, चीन की अलीबाब पिक्चर्स ने चीनी बाहुबली फिल्म बनाई। यह फिल्म चीन की अब तक की सबसे महंगी फिल्म रही। इसे बनाने में करीब 726 करोड़ रुपए यानी 75 करोड़ युआन चीनी करेंसी की लागत लगी है। करोड़ों रुपए से चीन में बनाई गई यह फिल्म जब रिलीज हुई तो बॉक्स ऑफिस पर कुछ अच्छा असर नहीं दिखा पाई। बाहुबली जैसी कहानी कहती हुई चीन की फिल्म असुरा लोगों को नहीं पसंद आई। इसी वजह से यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज होते ही औंधे मुंह गिर गई। इसको बनाने वालों ने सोचा नहीं होगा कि यह फिल्म इतनी बुरी तरह से फ्लॉप होगी। बता दें कि अलीबाब की यह फिल्म बौद्ध पौराणिक कथा से प्रेरित है, जिसमें एक चरवाहा राज्य को हमले से बचाता है। इस फिल्म को बनाने में छह साल लगे हैं। बताया जा रहा है कि फिल्म असुरा के विजुअल पर मेकर्स ने सबसे अधिक पैसा लगाया था। इसके साथ ही इसमें स्पेशल इफेक्ट्स वाले 2400 सीन थे, जिसका रन टाइम 141 मिनट था। इतनी अधिक मेहनत और पैसे लगाने के बाद भी जब यह फिल्म पहले हफ्ते नहीं चली तो अलीबाब ने एक बड़ा फैसला लिया। बता दें कि हाल ही में इस फिल्म के आधिकारिक सोशल मीडिया अकाउंट से इस बात की जानकारी दी गई कि इसे रविवार रात 10 बजे के बाद से सभी सिनेमा घरों से हटा लिया जाएगा। इस बात की जानकारी देते हुए पोस्ट में कंपनी ने लोगों से माफी मांगते हुए लिखा है कि हम उन लोगों से माफी मांगते हैं जो इस फिल्म को देखना चाहते थे, लेकिन वे देख नहीं पाए। अगर बात करें भारत के बाहुबली की तो इस फिल्म को बनाने में कुल 250 करोड़ रुपए खर्च हुए थे, जबकि इसकी पहले हफ्ते की कमाई के मामले में इसने दुनिया भर में 860 करोड़ की कमाई की थी। भारतीय फिल्म बाहुबली और बाहुबली लोगों को बहुत पसंद आई थी। इस फिल्म का क्रेज लोगों में अभी भी देखने को मिलता है।